एक बंदा इलेक्शन जीता था जेल में रहते हुए, उसका नाम था अमृतपाल सिंह। ऐसा कोई सुपर फ़ूड आपको लगता हो कि यार ये वेट लॉस में बड़ा हेल्प करता है? आपके पास जो ऐसा कोई लड़का आया है कि भाई मेरे को दो तीन महीने में बॉडी बनवा दो, इतना तगड़ा आदमी, इतना काम, बिल्कुल शांति और आपकी जो थॉट्स है वो बहुत क्लियर है। उसकी शपथ जब होगी तो उसको प्रॉपर जेल से लाया जाएगा <laughs> कि भाई तू शपथ ले ले। तो ऐसा अच्छा सा नहीं लगता जैसे हम लड़के खुश होते कि हाँ दस लोग मेरे को जान गए तो कुछ मजा सा आया।
या तो आप लाइब्रेरी में जाओ या आप मंदिर जाओ, नहीं तो फिर आप जिम जाओ।
तो भाई मैं दो तीन क्वेश्चंस आपसे पूछता हूँ, आपको वन वर्ड में आंसर देने। हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? मेरा नाम है राहुल तनवर और आप देख रहे हो द Rural Gentleman. तो भाई आज हमारे साथ जो पर्सनैलिटी है वो एक सर्टिफाइड फिटनेस ट्रेनर हैं, सर्टिफाइड nutritionist हैं, जिम के ओनर हैं और वो अपना सप्लीमेंट स्टोर भी रन करते हैं। उसके बाद वो एक brand ambassador है। तो भाई का नाम है Lokesh Rajput. तो कैसे हो भाई?
भैया मैं बहुत बढ़िया, आप बताइए।
बस बहुत मस्त। तो भाई बहुत दिन से चल रहा था हमारा कि मिलेंगे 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 मिलेंगे।
हाँ हाँ, क्या मिलना है
Lokesh भाई मेरे को सबसे पहले ये बताओ, पहले भी आपके पॉडकास्ट हुए हैं है ना?
जी,
तो इतना तगड़ा आदमी, इतना काम है, बिल्कुल शांति और आपकी जो थॉट्स है वो बहुत क्लियर हैं, बिल्कुल धीरे धीरे बोलना, बातों को नाप तोल के बोलना, भाई ये कैसे कैसे है मतलब?
भैया स्टार्टिंग से ही थोड़ा ना, मतलब मुझे जो सुनने को मिला है कि आंखों में शराफत बहुत है आपके।
अच्छा।
तो जो ये मुझे सुनने को मिला है, फिर मैं सोचता हूँ कि हाँ यार आंखों में शराफत है तो मेरी बोली चाली में भी शराफत होनी चाहिए। और जैसे कि हम राजपूत हैं तो मान मर्यादा प्रतिष्ठा स्वाभिमान और शराफत तो हमारा एक गहना है ना।
हम्म हम्म सही बात,
तो सिंपल सिटी।
सिंप्लिसिटी। हाँ। तो इसके लिए कुछ आप ऐसा कुछ करते हैं कि मेडिटेशन करते हैं या फिर किसी की पूजा करते हैं कि हाँ भी मैं तो बिल्कुल ऐसे रहूंगा?
मैं बस कोशिश ये करता हूँ राहुल भाई कि मेरे से किसी का गलत ना हो जाए, तो बस यही मेरी कोशिश रहती है।
हम्म
और मुझे लगता है कि अगर हम ये सोच के चलें कि भाई हमसे किसी का गलत ना हो जाए जाने अनजाने, तो फिर हम हम्बल रहते हैं।
हम्म। तो भाई मैंने देखो पहले भी भाई के साथ आ, मैंने बहुत से से पॉडकास्ट देखे हैं भाई के, अनूप भाई ने भी आपका पॉडकास्ट लिया था, तो मेरे को मतलब इतने थॉट्स क्लियर और इतनी बिल्कुल स्लोली स्लोली बोलना, बातों को बिल्कुल क्लियर वे में बोलना है <laughs> तो बड़ा अच्छा सा लगता है यार।
जी क्या था
और सबसे बड़ी बात कि मैंने बॉडी बिल्डर्स को जनरली देखा कि एग्रेशन थोड़ा उनमें रहता है, एग्रेशन, तो आप में वो बिल्कुल है ही नहीं, तो ये कैसी चीज़ है भाई?
जी। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे हम Bodybuilding में जाना स्टार्ट करते हैं तो हमें उस टाइम पे लगता है कि यार बॉडी बना के तो हम जैसे हम ताकतवर हो जाएंगे तो फिर हम किसी को भी मारेंगे या फिर हम किसी से भी लड़ाई करेंगे। बट जैसे जैसे हम इस लाइन में मैच्योर होते जाते हैं तो हम वो वाले थॉट्स तो ख़त्म ही हो जाते हैं कि यार अब हमने बॉडी बना ली, अब हम लड़ाई करें, तो वो धीरे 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 वो ख़त्म हो जाता है।
हम्म हम्म। तो भाई जैसे आप अभी brand ambassador हो, फरीदाबाद के brand ambassador हो, तो हमारे दर्शकों को थोड़ा सा ये बताओ कि brand ambassador होते क्या हैं और आप कैसे कैसे वो चीज़ आपने अचीव करी।
जी जी। जी।
देखिए, मैं हूँ इलेक्शन कमीशन से स्वीप का brand ambassador, तो इसमें हमारा काम ये होता है कि हम लोगों को जागरूक करें कि भाई फरीदाबाद से एक यूथ फेस उठा लिया और उनसे बोला गया कि भाई आपको यूथ में थोड़ा बहुत जानते हैं, तो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ मिलके लोगों को अवेयर करें कि भाई एक एक वोट से फ़र्क पड़ता है, तो वोट डालना हमारा कर्तव्य है, तो अपना वोट ज़रूर डाल के आए, जहां आपको डालना है डालो।
ओ हम्म। हम्म। कर्तव्य है।
उससे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को कोई मतलब नहीं है, जहां डालना है डालो, बट वोट ज़रूर डालो। तो हमारा काम होता है कि हम लोगों को जागरूक करें, बस इतना।
हम्म। अच्छा, ये आपका पूरा सीन है।
यस
अच्छा, अगर जैसे वो जो सिलेक्ट आपको करा, तो ये सिलेक्शन ये खुद से उन्होंने करा या फिर कुछ चीज़ें वो देखते हैं, कुछ क्राइटेरिया होता है?
जी। आ, मैं पहले 2019 में जो इलेक्शन हुए थे उनमें मैं गुड़गांव से brand ambassador था।
अच्छा।
तो जब मैंने वहाँ पे काम किया तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने गुड़गांव का एक आ, ये होता है कि नाम लिया था कि यार गुड़गांव में स्वीप की एक्टिविटी बहुत अच्छी हुई है।
हम्म।
तो वहाँ से मेरा नाम जो ये हमारे हरियाणा गवर्नमेंट के आईएएस ऑफिसर हैं उनकी नज़रों में था।
अच्छा।
तो जैसे ही वहाँ पे सिलेक्शन हो रहा था, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि इसमें कोई फॉर्म भरने होते हैं, ये जो भी ऑफिसर्स होते हैं, जो भी इलेक्शन के हेड होते हैं, वो खुद देखते हैं कि यार यूथ में हम कोई ऐसा चेहरा लें अपने साथ जिससे लोग थोड़ा इंस्पायर हो सकें।
इंस्पायर करेक्ट।
तो उनको ऐसा लगा कि फरीदाबाद में ये हमारा काम थोड़ा बहुत कर सकता है, तो उन्होंने मुझे लिया।
हम्म। करेक्ट। तो ये एज अ जॉब आपको करनी पड़ती है या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको दी जाती है कि बस भाई आपका ये कर्तव्य है, बस इसकी बेसिस पे करो?
नहीं, ये तो मुझे ऐसा लगता है कि एक जागरूक नागरिक होने के नाते जो जिम्मेदारी मुझे दी गई वो सबको खुद में खुद से ही ले लेनी चाहिए कि यस, क्योंकि मेरा भी काम इतना था कि भाई वोट डाल के आओ और लोगों को एम्बेसडर की ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए कि भाई उनको जागरूक करने के लिए कोई बंदा आ रहा है, वोट डालना तो खुद की जिम्मेदारी है।
हम्म। हम्म। हम्म करेक्ट।
हाँ, तो as a as a job नहीं थी, बट एज ए बोलते हैं ना देश प्रेम, कि हम आने वाली आने वाली जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है, हम उनको एक अच्छा लीडर दे पाएं जो उनके फ्यूचर के बारे में काम करे, तो इसलिए हमें वोट डालना चाहिए।
हम्म। सेवा आप हम्म। हाँ, एज अ सेवा आप ये कर रहे हैं, ऐसा कोई वो नहीं है कि आपको ठीक है।
यस, एज ए यस, नहीं नहीं नहीं, एज ए
तो Lokesh भाई, आपने कौन कौन से टाइटल्स जीते हैं? Bodybuilding आप करते हैं, मीन्स FitnessModel आप करते हैं, तो उसमें आपने कौन कौन से टाइटल्स जीते?
fitness model जी। आ, मैंने 2015 से अपना करियर ये स्टार्ट किया था और आ, मैं मैं एक सर्टिफाइड Nutritionist हूँ।
हम्म।
मेरा इस लाइन में जाने का कोई मन नहीं था। मेरे बड़े भैया आए, उनके एक दोस्त मेरे पास आए, उन्होंने मेरे से बोला कि यार तेरी जो फिज़ीक है, जो तेरी फिज़ीक की बोलते हैं सिमेट्री है वो, हाँ तुझे यार गेम खेलना चाहिए।
स्ट्रक्चर जो आपका है।
तो फिर मैंने 2015 में mister Gurgaon, mister Haryana, three time mister Delhi, फिर मैं मिस्टर इंडिया भी बनाऊँ, फिर मैं मिस्टर एशिया भी बनाऊँ, और वर्ल्ड चैम्पियनशिप में मेरा सेकंड था 2016 में।
हम्म। हम्म।
बट अभी लेटेस्ट मेरा गोल्ड मेडल आया वर्ल्ड चैम्पियनशिप में 2023 में।
अच्छा, अभी भी आप कंटिन्यू कर रहे हैं मुझे?
यस यस यस, अभी भी कंटिन्यू।
अच्छा, तो अभी भी कंटिन्यू चल रही है। तो यार Lokesh भाई, जैसे लोग स्ट्रगल करते हैं है ना, कि स्टार्टिंग कहीं से करी उन्होंने, कैसे कैसे स्ट्रगल करा, लेट्स से कोई चीज़ किसी ने कोई कपड़े की दुकान पे काम करता था, है ना, एक स्ट्रगलिंग फेज जो होता है, तो आपके साथ भी ऐसा कुछ था या फिर डायरेक्टली आपकी यहाँ सब कुछ सॉर्टेड था?
जी। आ, देखो स्ट्रगलिंग तो मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया में 99.9% लोग कर रहे हैं, और पता है अकॉर्डिंग टू मी मेहनत करने में कोई बुराई नहीं है, मेहनत सबको करनी चाहिए। मेरा अगर मैं बोलूँ तो मेरी फैमिली का बहुत सपोर्ट रहा है, मेरे फादर, मेरी मदर, मेरे जो दो भाई हैं वो, और ये Bodybuilding मुझे ऐसा लगता है कि बिना फैमिली के सपोर्ट के हम नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिया में बॉडी बिल्डर्स को पैसा नहीं मिलता। मतलब अगर अगर ये हो जाए ना कि भाई ये वाली फेडरेशन है और ये भर भर के पैसा, मतलब जितना कोई अच्छा बॉडी बिल्डर डिजर्व करता है वो उसका वो उसको यहाँ पे मिलता ही नहीं है।
हम्म। उसको उस हिसाब से।
तो बिना फैमिली के ये गेम नहीं हो सकता।
हम्म।
कुल मिला के ये कि फैमिली सपोर्ट नहीं है तो मुझे लगता है कि होगा
अगर कोई इंसान सिर्फ एक बॉडी बिल्डर है, मीन्स लेट्स से मैं बोलता हूँ कि उसको अपने आप को बेचना नहीं आता, है ना, एज अ trainer वो बेच नहीं पाता, बस एक बॉडी बिल्डर है, बोलना उस पर नहीं आता, सिंपल, वो तो कैसे अपनी रोजी रोटी इसमें चला सकता, करियर कैसे देख सकता है?
जी। जी। सर पता है बड़ा बड़ा ही टफ है वैसे तो इसमें, बट आदमी अगर देखो हमारी बॉडी बिल्डर्स की लाइफ बड़ी बड़ी ही स्ट्रगल की है, क्योंकि इसमें लोगों को ये लगता होगा कि हम दो घंटे हम वर्कआउट करते हैं डेली का, नहीं, जो दो घंटे के बाद ट्वेंटी टू आवर्स और है ना, उसमें हमें जो पर्टिकुलर अपनी डाइट का ध्यान रखना होता है, मेन टफ मामला वहाँ पे है।
हम्म।
और अपना सरवाइव करने के लिए सर चालीस से पचास हज़ार रुपये चाहिए पर मंथ एक बॉडी बिल्डर को अपनी फिजिक मेंटेन करने के लिए।
खुद की फिजिक मेंटेन करने के लिए
यस, और अगर उसको फिर गेम खेलने हैं तो वो फिर सोच से हाँ लाखों में जाता है।
लाखों में जाती हैं चीज़ें।
तो नौकरी तो मुझे ऐसा लगता नहीं है कोई है, तो उनको अपने आप को बेचना आना चाहिए। वो ऑनलाइन ट्रेनिंग दे सकते हैं या फिर ऑफलाइन ट्रेनिंग दे सकते हैं, यही एक ऑप्शन है।
तो मेन तो देखो भाई यही है यूथ को बताने का, Lokesh भाई इस प्रोफेशन में है, है ना, तो मेन मकसद यही है कि Bodybuilding आप चुन रहे हो तो चुनो, वेरी नाइस, ठीक है, अच्छा गेम है, लेकिन आपको उसके साथ स्किल्स ऐड करनी पड़ेंगी, ठीक है, अगर आपको सर्वाइव करना है लॉन्ग रन, रन में, फैमिली को भी सपोर्ट करना है एट द एंड, ठीक है जी।
यस, तो यस, वो ये ना कि फैमिली हमको कब तक सपोर्ट करेगी, ऐसा ना बॉडी बिल्डर जब तक उसकी शादी नहीं हो पाती तब तक वो फिर भी शायद सर्वाइव कर जाता, बट शादी के बाद बच्चे हो जाते हैं, फिर बच्चों का देखना, फैमिली का देखना बहुत टफ हो जाता है।
अगर आप हम्म, इसमें टाइम मैनेजमेंट देखना, एक फाइनेंशियल सबसे क्रिटिकल जो सिचुएशन होती है इसमें फाइनेंशियल
यस यस वो तो सारा फायदा, क्योंकि इंडियन जो बॉडी बिल्डर्स है ना, मेहनत में तो किसी के में कोई कमी नहीं है, बहुत मेहनती हैं और इंडियंस में जेनेटिक्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, बट बात तो फाइनेंशियल आएगी ना फिर एंड ऑफ the day.
कमी नहीं है। फाइनेंस फिर दिक्कत आती है भाई। एक कंपटीशन में एक नए लड़के को जैसे कॉम्पीट करवाते हैं एक अच्छे लेवल पे, जो छोटी मोटी फेडरेशन उन पे नहीं, ठीक ठाक स्टेज पे, तो लगभग कितना खर्चा आ जाता होगा अपने तीन से चार पाँच महीने जो भी ट्रेनिंग पीरियड होता है उनका?
नहीं देखो, एक तो पहली बात तो उस लड़के की एक बेसिक फिजिक होनी चाहिए। ये नहीं होगा कि हम जीरो से उठा के उसको हम बोलें कि ये हमारे इंडिया का टॉप गेम है और इसमें आपको एक बेसिक फिजिक से ऊपर जाके मुझे लगता है कि चार पाँच लाख रुपए तो उसके लग जाते होंगे तैयारी।
हाँ, चार पाँच महीने में।
हाँ, चार पाँच लाख रुपए लग जाते हैं और उसको यहाँ पे मिलता कुछ है नहीं।
हम्म कुछ नहीं मिलता।
हाँ, शायद कोई फेडरेशन है, नाम तो मुझे नहीं पता, उन्होंने तो शायद लास्ट ईयर कुछ दिया भी है दो चार लाख रुपए, बट जो हमारे यहाँ कुछ ऐसा है ना कि जिनका नाम बहुत है गेम्स का, वो तो इक्यावन हज़ार रुपये देते हैं। यार बंदा क्या तो करेगा उसमें। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे बंदों को आजकल बोला जाता है ना pro card, pro card, pro card, तो इंडिया में मेरे हिसाब से सौ से ऊपर प्रो कार्ड वाले होंगे। मैं इन मैं इन फेडरेशन वालों को आपके माध्यम से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो भी बंदों को आप प्रो कार्ड दे रहे हो, थोड़ी उनको हेल्प और कर दें कि यार ठीक है इंटरनेशनल खेलेंगे, आप ओलंपिया जाओगे तो सारा खर्चा हम हम उठाएं।
हम दे।
भाई कम से कम तीन बंदे तो इंडिया में ऐसे चुन लो कि जिनका सारा खर्चा आप दोगे वहाँ पे जाना आना और बोर्डिंग का, क्योंकि इंडियंस को मौका तो तभी मिलेगा ना जब उनको फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगी।
अब आपने प्रो कार्ड की बात छेड़ ही दी है तो थोड़ा सा मेरे अंदर और भी थोड़ी क्यूरियोसिटी आ गई इसके लेवल पे। अ, अभी कुछ दिन पहले कंट्रोवर्सी हुई थी, आपने देखा था, ओलंपिया जो ये मैच एम एच और ओलंपिया होता है ना, कौन सा होता है हमारे यहाँ पे, तो उसमें वो जा रहे जो भी एथलीट्स जाते हैं उनका मेरे को सुनने में आया था कि प्रो कार्ड तो उन्होंने ले लिया, उसके बाद उनकी इनकम बनने के बजाय उन पे बाउंडेशंस लग गई कि आप हमारी जो फेडरेशन है इसके अलावा कोई गेम नहीं कर सकते, कहीं भी आप रेडी होगे, आप बॉडी को इतना पूरा रेडी करोगे कम्पीट करने के लिए, तो बस हमारे ही इसी वाले जो शेरू क्लासिक और ये सब होते हैं बस उसी में कर सकते हो।
जी। हम्म। कहीं गेम नहीं हाँ। हम्म।
दूसरा किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर सकते, बस हम आपको जो ब्रांड देंगे आप उसको प्रमोट कर सकते।
हाँ। नहीं ये तो देखो गलत है, ये तो गलत है।
तो भाई ये, ये तो मतलब तुमने तो
या फिर जो मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ वो वाला काम कर दो कि यार तुम्हारा सारा खाना खर्चा सारी हमारी जिम्मेदारी और खेलो बाहर, फिर कोई दिक्कत नहीं।
हाँ।
बट एक बॉडी बिल्डर्स को सर्वाइव करने के लिए तो एड्स भी करनी पड़ेंगी और गेम तो उसको खेलने पड़ेंगे।
हम्म। दोस्तों आपने देखा होगा जनरली कि जो मैं ब्रांड का नाम नहीं लूँगा, लेकिन जो भी वो शेरू क्लासिक में प्रो कार्ड जो लड़के लेके आ रहे हैं, जो भी हमारे सीनियर एथलीट्स लेके आ रहे हैं, वो एक टी शर्ट पहनते हैं, एक ही नाम होता है उस पर, ठीक है। आप देख लेना जाके, मैं ब्रांड को क्यों सामने लेके आऊँ, पर एक ही नाम होता है। वो रीज़न बीइंग ये है कि भाई नाम क्यों होता है नाम, वो इसलिए होता है क्योंकि शेरू पाजी ने उस ब्रांड से कोलैब कर रखा है, ओलंपिया वाले जो स्टेज है, तो वो अपने एथलीट्स, वो अब उनके खुद के एथलीट्स हो गए कि मैंने आपको एक्वायर कर लिया, तो आप इस ब्रांड को प्रमोट करोगे।
हम्म वो खुद के एथलीट्स हो हम्म।
उसका वो कुछ चंक देते होंगे भाई, कितना देते होंगे किसी को नहीं पता। तो मतलब उल्टा बंद गया वो जो एथलीट है, जो सारा कुछ सेक्रीफाइस करके इस गेम में गया, उधर इतने बड़े लेवल पे खेला, सब कुछ हुआ, तो वो बंद गया।
हाँ यस। हम्म।
तो ये तो मतलब करियर की बजाय तो उल्टा खराब कर दिया ना फिर बंदे को, और दुगना बाउंडेशन हो गई लड़के के लिए।
हाँ बाउंडेशन होगी।
भाई चलो एक बार आ, सबसे पहले वाले क्वेश्चन पे हम आते हैं, बातों बातों में ध्यान नहीं रहा।
जी।
आप कौन से गांव से आते हैं?
अ, मेरा गांव है लडोली।
लाडोली।
लडोली पड़ता है अ, ये अपने पृथला विधानसभा क्षेत्र है और सदर बल्लभगढ़ का जो एरिया है वहाँ पे।
हम्म, गाँव पे पड़ता है फतेहपुर बिल्लोज के पास।
यस, फतेहपुर बिल्लोच के पास है लडोली। यस, फतेहपुर बिल्लोच बहुत फेमस है वहाँ पे लडोली।
ओके। तो गांव के जो लोग हैं भाई, देखो गांव में ऐसे भी लड़के हैं जिनको जॉब्स नहीं है, है ना, सब कुछ है, तो वो तो ऐसा आइडियल कुछ मानते होंगे आपको कि भाई हमारा भाई है वो उधर गया है वो निकल के।
हाँ हाँ। देखो गांव के लोगों से अपना प्रेम बहुत है और फैमिली का सपोर्ट, गांव का सपोर्ट और जो ये मेरे ना चाहने वाले हैं, सपोर्ट बहुत है और मानते भी हैं। तो मुझे देख के मुझे ऐसा लगा था कि मैंने ये अपना आना, ये अभी आ रहा है जो फिफ्थ जुलाई, फिफ्थ जुलाई को मुझे फोर्टीन ईयर हो जाएंगे इस लाइन में कंटिन्यू।
हम्म।
तो मेरे से पहले शायद ही एक दो बंदे होंगे जो हमारे एरिया में जिम करते थे, बट अभी मुझे ऐसा लगता है कि मेरे एरिया में कम से कम कम से कम सौ बंदे तो होंगे जो फिट हैं और कम से कम पाँच सौ बंदे जिम करते होंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये तो मुझे लगा है कि यार मेरे उस गांव से स्टार्ट करने के बाद यूथ बिगड़ने की बजाय थोड़ा फिटनेस में आई है।
करेक्ट।
मेरे एक टीचर रहे हैं, मैंने आ, मैंने अब यूपीएससी के एग्ज़ाम भी दिया था, तो एक टीचर है वो ओझा सर, तो उन्होंने ये बोला है कि भाई या तो आप लाइब्रेरी में जाओ या आप मंदिर जाओ, नहीं तो फिर आप जिम जाओ।
हम्म। हाँ।
भाई इन तीन जगह पे आप ना कोई भी चुन लो। तो अगर आदमी कुछ भी नहीं कर सकता ना तो यार कम से कम कम से कम बॉडी तो बना लो।
करेक्ट।
तो हमारा जो यूथ है वो बिगड़ने से थोड़ा सा बचा है और उन्होंने अपनी फिटनेस पे ध्यान देना स्टार्ट किया है।
ओझा सर को तो सब जानते हैं, वेरी फेमस मैन, तो उनको तो सभी जानते हैं।
हाँ, वो बहुत फेमस है। यस
तो भाई देखो ये तो अभी हो गया आपका प्रोफेशनलिज्म, तो ऐसा अच्छा सा नहीं लगता जैसे हम लड़के खुश होते हैं कि हाँ दस लोग मेरे को जान गए तो कुछ मज़ा सा आया।
जी। हाँ, देखो लगता तो है।
मज़ा तो आता है।
भाई सबके अंदर देखो एक बच्चा तो होता ही है है ना?
नहीं नहीं, होता है होता है
अंदर से खुशी सी होती है कि हाँ लोग मेरे को पसंद करते हैं, जानते हैं,
होता है। और फिर पता है, जैसे ही हमें ये लगता है कि भाई हमें लोग जानने लगे हैं तो हमारे पे जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं कि हम किसी भी वीडियो में कोई भी अपशब्द ना निकाल दें, या फिर हम हमको कोई दारू के ठेके के पास भी खड़ा हुआ ना देख ले, कहीं पे लड़ाई झगड़ा हो रहा वहाँ पे ना देख ले।
ज़्यादा हो जाती ना देख ले।
तो फिर बहुत सारी जिम्मेदारियां भी है कि यूथ को हम सिर्फ इंस्पायर करते रहें, उनको हम किसी गलत डायरेक्शन में ना लेके जाएं।
हम्म हम्म तो बहुत सी चीज़ें आ जाती
तो ये भी होता है। हाँ, बहुत सी बहुत सी चीज़ें देखनी पड़ती हैं।
भाई, क्योंकि आपने देखो गेम्स भी करे हैं ना, टाइटल्स भी आपने बहुत सारे जीते हैं, तो अब क्योंकि कम्पीट आप करते हो तो आपको एनाबॉलिक्स का सहारा लेना पड़ता है, वो भाई सबको ही करना पड़ता है।
जी जी।
देखो जो एक स्टेज पे जाएगा उसको करना पड़ेगा। तो आपके अंदर ऐसे कोई साइड इफेक्ट्स आपको महसूस हुए कि यार मैंने लिया है, क्योंकि आपने तो पूरी गाइडेंस के साथ अच्छे एजुकेशन के साथ लिया है फिर भी?
देखो, जब हम किसी गेम की तैयारी करते हैं ना, तो वहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि वो चीज़ें थोड़ी बहुत ज़रूरी हो जाती हैं, और उसमें मेन जो प्रॉब्लम होती है वो होती है थोड़ी एग्रेशन की।
हम्म
तो वो तो मेन फैक्टर है। बाकी तो अगर आप किसी अच्छे कोच के अंडर रहोगे तो कोई दिक्कत
अच्छा, अब तो वैसे कोई दिक्कत नहीं आती भाई।
नहीं, नहीं, कोई दिक्कत
एज अ Nutritionist ऐसा कोई सुपर फूड आपको लगता हो कि यार ये वेट लॉस में बड़ा हेल्प करता है,
नहीं। सिट्रिक एसिड फ्रूट्स,
जैसे नींबू हो गए है ना, ऑरेंजेस हो गए,
हाँ, यस, ऑरेंज हो गए और अपना मौसम भी हो गया, तो ये।
हम्म
और फाइबर रिच अगर हम डाइट पे जाएं, डाइट फाइबर रिच डाइट मतलब अगर हम ओट्स एक बार खा लें दिन में और सैलेड, बॉयल वेजीज, तो थोड़ा इसका हम अपने डाइट में थोड़ा इंक्लूड करें तो डेफिनेटली फैट लॉस में हमें फ़ायदा होता है।
फैट लॉस। भाई अभी कुछ दिनों पहले देखो भाई, मैं इस चीज़ पे कंट्रोवर्सी नहीं चाहता कि Lokesh भाई का नाम या फिर मेरा नाम कहीं पे उछाला जाए। मैं एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछता हूँ आपको। अभी कुछ दिन पहले राजवीर भाई के साथ देखा गया था, राजवीर से शो दिया, ठीक है जी।
जी।
तो मैंने कुछ कमेंट्स कहीं पे पढ़े थे कि Lokesh भाई तो राजवीर को फेवर करते हैं, रीज़न बीइंग कि वो राजपूत हैं, और रजत और राजवीर की लड़ाई की जो हुआ था कंट्रोवर्सी, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो ऐसा कुछ था आपकी तरफ से
नहीं देखो, जब इनका झगड़ा हुआ तो हम तो खैर किसी के बीच में नहीं आए, बट बात आती है भाईचारे की, तो राजवीर से अपना भाईचारा है, भाईचारा अपना इससे भी था जब रजत से, हाँ, बट राजवीर से थोड़ा है भाईचारा।
रजत? अच्छा, आपके पहले कनेक्शन उससे थे?
ये इस पहले कनेक्शन थे, बट मैंने लड़ाई में मैं नहीं आया बीच में, क्योंकि वो देखा, मतलब मुझे ये भी देखना था ना कि यार इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से मैं जुड़ा हुआ हूँ, और ये चीज़ें अच्छी बात नहीं है ना कि हम सोशल मीडिया पे लड़ाई करें।
हम्म
भाईचारा, और मुझे तो ऐसा लगता है कि मेरा जो भाईचारा है ना, जैसे आप बोल रहे हो कि राजवीर भाई राजपूत है, वो तो चलो अपना एक भाईचारा है, मुझे तो जो लाइफ में सपोर्ट किया है वो तो मैक्सिमम जाट है।
हम्म
मुझे यूपीएससी में जिन्होंने डाला वो अभी हरियाणा कैडर के आईपीएस हैं, नाम लेना सबके सामने ठीक नहीं है, बट वो हैं जाट। मेरी जो बैकबोन है, मतलब जिसको मैं ये देखता हूँ कि ये बंदा मेरे पीछे खड़ा है और मैं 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 मतलब कुछ भी कर सकता हूँ, वो भी जाट है। मेरे जो Bodybuilding के कोच हैं वो भी जाट हैं।
वो भी जाट।
मेरे जो Bodybuilding के पहले कोच थे वो भी जाट हैं। तो मतलब ये चार बंदे जो मेरे बिल्कुल इर्द गिर्द रहे वो जाट ही हैं। और दोस्ती मुझे ऐसा लगता है जाटों में बहुत है मेरी। <laughs> और अभी जैसे मैंने एक अपना ये सप्लीमेंट का स्टोर ओपन किया था, जो दो बंदे उसकी ओपनिंग करने आए वो भी जाट थे, विजेंद्र सिंह भैया आए थे और वो आए थे जय भगवान भैया।
हम्म। वो भी जाट
तो अपना तो भाईचारा आपस में है, बट और बात रही कंट्रोवर्सी की, तो मैं उसमें आया नहीं था।
तो देखो Lokesh भाई में ऐसा कोई कास्टिज्म वाला कोई फैक्टर है नहीं भाई, है ना।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
और जो इस संस्था से जो इलेक्शन कमीशन जिनसे जुड़े हुए हैं उसके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अगर आप इसमें कुछ कूदते भी कंट्रोवर्सी में तो हो सकता है आपको ऊपर ऊपर से आपके ऊपर से एक्शन होता कि यार एज अ इंस्पिरेशन हम नहीं दे सकते अब यूथ को इनको।
हाँ, और वो और और आपको बताऊँ, इसमें तो मेरी ना पर्सनल लाइफ पे भी होता, क्योंकि मेरे ऊपर और भी कई होती कि भाई नहीं इन चीज़ों में नहीं पढ़ना है। मैंने कहा ओके ठीक है, नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे।
आपकी फैमिली में कौन कौन है?
मेरे आ, मेरे फादर हैं, वो दिल्ली पुलिस से रिटायर हैं, ऑफिसर थे दिल्ली पुलिस में। और मेरे दो बड़े भाई हैं, मम्मी, दो मेरी भाभी हैं और उनके बच्चे।
आप घर में छोटे हैं।
मैं घर में सबसे छोटा हूँ और मुझे फैमिली का बहुत सपोर्ट मिला है, मतलब बहुत।
हम्म। तो फैम देखो इस लाइन में तो फैमिली का सपोर्ट चाहिए ही, तभी आप थोड़ा सर्वाइव कर सकते हो, ग्रो कर सकते
यस यस, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, तो उनके ऊपर ही अपना चल रहा है।
हो। भाई देखो एक थोड़ा सा ऑफ टॉपिक एक क्वेश्चन है मेरे पास, क्योंकि आप इलेक्शन कमीशन से रिलेट करते हो, आप उनका brand ambassador हो, तो एक थोड़ा सा ऑफ टॉपिक है कि रिसेंट अभी इलेक्शंस हुए थे, तो उनमें एक बंदा इलेक्शन जीता था जेल में रहते हुए, इसका नाम था अमृतपाल सिंह, अ, पंजाब से।
जी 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 जी।
तो उसके बारे में आपका क्या सोचना है कि यार ये क्या हुआ, जिसको पुलिस ने ये बोला था कि टेररिस्ट है।
मैं इसका मुझे ये है कि देखो, इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तो कुछ नहीं कर सकता, इसमें करेगी तो गवर्नमेंट करेगी।
करेक्ट
उनको संविधान में संशोधन करना चाहिए कि भाई जो बंदा जिस पे शायद उस पे देशद्रोह लगा हुआ है ना, हाँ, तो ऐसे बंदों को अलाउ ना किया जाए कि वो भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकें।
करेक्ट।
तो ये मैटर तो गवर्नमेंट के अंडर जाएगा और उनको संशोधन के बारे में सोचना चाहिए।
देखा, इस क्लैरिटी की मैं बात कर रहा था कि भाई इतने क्लियर आदमी विचारों के इतने है, बिल्कुल थॉट्स क्लियर भाई, तो तुम कितना ही घुमा फिरा लो वो थॉट्स बिल्कुल वही जाएंगे, इतना सा भी ऊपर नाप तोल के शब्द। थोड़ा सा देखो मेरे को पर्सनली ये लगता है कि यार जो वहाँ के लोग हैं ना, चलो संशोधन तो हमको बिल्कुल करना ही चाहिए अपने जो ये बिल्स वगैरह होते हैं पास, लेकिन लोगों की भी थोड़ी सी मेंटेलिटी में नहीं क्वेश्चन होता कि यार तुमने क्या करा, है ना, कि जो देशद्रोह जिस पे लगाया है इंडिया ने, है ना, इंडिया ने लगाया ना उस पर तो पूरे ने, और लोगों ने क्या करा, वो जेल में बैठा फिर भी उसको जितवा दिया।
यस, फिर भी सुनते
तो यार ये सोचने वाली बात हो जाती है कि तुम कहाँ देख रहे हो अपना इसको, क्या आइडियल मान रहे हो कि हाँ उनको उठा के हम पार्लियामेंट में बिठा दें। थोड़ी सी नेगेटिविटी फैलती है इस चीज़ से।
तो ये है ना, गवर्नमेंट को मतलब ऐसे बंदों को मौका ही नहीं देना चाहिए,
हाँ, तो ये यहाँ पे रोक सकती है चीज़ें।
क्योंकि वोटिंग में मतलब अभी लोगों में जागरूकता थोड़ी कम है, अभी थोड़ा टाइम लगेगा जब लोग प्रॉपर जागरूक हो पाएंगे और एक अच्छा कैंडिडेट चुनने में सफल हो पाएंगे सब।
हम्म।
तो बहुत सारी जगह जाति, समुदाय और वर्ग के ऊपर काफ़ी वोट डाले जाते हैं, तो वहाँ पे फैक्टर थोड़ा थोड़ा अलग हो जाता
ए- एक तरफ, और जो उनके सबसे बड़ी बात, उनके जो सामने कैंडिडेट थे ना, वो आईपीएस थे।
है।
वो ऐसे है, हाँ, ऐसे इंस्पायरिंग कैंडिडेट को तुम साइड में बिठा के, और
हाँ, तो वही है ना, जागरूकता की कमी है ना अभी। हाँ हाँ, जो बंदा यूपीएससी क्लियर कर रखे किसी पोस्ट पर है तो उसका मतलब कैसे हरा दिया उससे, मुझे तो ये नहीं समझ में आया।
वही तो मैंने सुना, मैं भाई शौक रह गया कि ये क्या करा। तो एजुकेशन नहीं है, क्या नहीं है, कुछ समझ ही नहीं आया कि तुमने करा क्या ये। <laughs> उसकी उसकी सब शपथ जब होगी तो उसको प्रॉपर जेल से लाया जाएगा <laughs> कि भाई तू शपथ ले ले।
हाँ।
<laughs> तो कमेंट्स में भाई इस चीज के ऊपर देखो हमको भी गालियां मिलनी है।
<laughs> चलो जी, आपका समय।
<laughs> क्लियर है, लेकिन जो है वो है। तो भाई देखो, क्योंकि आप ट्रेनिंग भी देते हैं, है ना, लड़के तैयार भी करते हैं, कम्पीट भी करवाते हैं उन पे, और एज ए Nutritionist तो भाई बहुत मतलब गिने चुने लोग हैं जो एक सर्टिफिकेशन के साथ बैठे हैं हमारे एटलीस्ट एनसीआर फरीदाबाद में, है ना, गिने चुने हैं भाई।
जी जी, यस, हाँ, गिना चुना
तो मैंने भी बहुत से लोग देखे हैं कि हाँ हाँ मैं मतलब आजकल तो Nutritionist तो वर्ड ही नहीं है, कोई भी थोड़ी सी बॉडी बना ली, trainer बन गया, वही Nutritionist.
Prep-Coach <laughs> वही पे Prep-Coach हो जाता है आजकल कि भाई हम भी हो गए Prep-Coach.
तो हाँ, तो न्यूट्रिशन के बारे में नॉलेज है नहीं, बस ये है कि हाँ मैं trainer बन गया तो भाई मैं सब कुछ जानता हूँ। तो बंदे उस पर आंख बंद करके कि हाँ मैं इस पर विश्वास कर सकता हूँ।
बंद।
तो वही आपके पास जो लड़के आते हैं, आपके पास जो ऐसा कोई लड़का आया है कि भाई मेरे को दो तीन महीने में बॉडी बनवा दो,
मेरे पास सबसे ज़्यादा वो आते हैं जो कि भैया मेरी दो महीने बाद शादी है, अब मेरी अब बॉडी बना, सबसे ज़्यादा बस ये चल रहा है।
भाई भाई अभी मैं Lokesh भाई के पास, मैं अभी Lokesh भाई के पास आया तो भाई के पास अभी एक क्लाइंट आए थे जस्ट कि, कि भाई मेरे
हाँ हाँ हाँ, आपके सामने भी आया था ना इस बंदा, तो ऐसे मेरे पास डेली आएगा एक बंदा जरूर कि भाई मेरे घर में शादी है या फिर मेरी शादी है, तो अब देख लो मेरी बॉडी।
आ, और उनके जो साथ वाला था वो तो प्रॉपर बोल रहा था कि भाई सामान चलवा दे दो महीने बाद।
सीधा ही सीधा ही डायरेक्ट आके पूछता है भाई ये क्या होता है।
कुछ भी चल रहा है।
उसने कि तीन महीने बाद इसके भाई की शादी है भाई इसको बहुत दिन हो गए इसका सामान चलाओ डायरेक्ट।
हाँ।
<laughs> अरे यार। तो भाई कैसे फिर उनको हैंडल करते हो?
भैया पता है अब धीरे धीरे आदत हो गई है। पहले तो थोड़ा सा गुस्सा आता था यार ये क्या मतलब है, जो हमें तो यार इतना टाइम लग गया बनाने में, एक बार मैगी थोड़ी नहीं है भाई, कम से कम एक साल तो कम से कम चाहिए आदमी को कि हाँ भाई ठीक ठाक कपड़े आने लगे। Bodybuilding की तो छोड़ ही दो कि भाई चार पाँच साल लग जाएंगे, सात साल लग जाएंगे, तब तो आदमी आएगा इस लाइन में। बट मतलब ये एक नॉर्मल बंदे के लिए भी कम से कम एक साल तो चाहिए। बट वो आते हैं डेढ़ महीने। एक बंदा तो आया था अभी कि मेरी शादी है अगले महीने चार तारीख को। मैंने भाई कितने दिन है? क्योंकि बस सत्ताईस दिन है, अब मुझे कर दो जिसमें मेरी वो शेरवानी मैंने कहा भाई यार हवा भरेंगे वहाँ, तेरे तेरे में हवा भरते हैं अभी तक।
कर देंगे चलो बाहर पड़ी है बॉडी उठा के तेरे पे रख देते हैं उसको बन गया शरीर।
ऐसा
तो यार बड़े लोग मतलब ऐसे सोच के आते हैं कि क्या चल रहा है। और भाई देखो थोड़ा सा हमारे एरिया में स्टेरॉइड अब्यूज़ होता है।
होता है।
मैं पहले भी मैंने एक भाई के साथ पॉडकास्ट करा था, वो भी बॉडी बिल्डर है, तो उनको भी मैंने बताया था कि यार मैं ऐसे निकल के जा रहा था तो एक डस्टबिन में बहुत सारी सिरिंज पड़ी थी और वो मैं बात मैं कर रहा हूँ एक जिम के बाहर जो डस्टबिन थी, तो क्या मतलब ये चल रहा है?
हम्म। इसमें ना, इसमें हमें ये है कि जो हमारे अपने trainer भाई हैं ना, उनको थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा और लोगों को ये समझाना पड़ेगा कि बॉडी नेचुरल, साथ में हम जैसे फूड सप्लीमेंट का सहारा लें तो भाई उसी से बन जाएगी।
हम्म।
मतलब जो आपको कपड़े अच्छे आ जाएं, आपकी फिजिक सी ये लगे कि हाँ भाई ठीक ठाक है, तो वो आपकी नेचुरल। जैसे कि मैंने आपके सामने उससे बोला था भाई बॉडी तो बनानी है, वैसे ही बनवा दूंगा मैं, मैक्सिमम आप फूड सप्लीमेंट का सहारा ले लो।
हम्म समझा।
तो वो डायरेक्ट ही बोल देना कि यार एनाबॉलिक्स ले लो, तो वो थोड़ा अजीब है। तो ये अपने जो trainer भाई हैं इनको समझना चाहिए।
और आजकल एक एक सॉल्ट बहुत फेमस हो रहा है, इंसुलिन। ये क्या चीज़ है इंसुलिन, ये क्या कैसे यूज़ होती है?
इंसुलिन जब बॉडी में ना फैट कम फैट कम करना होता है ना, तो उसके लिए ली जाती है। बट इंसुलिन के फैक्टर बहुत है ना, जैसे ये तो हमें शुगर वालों को दी जाती है, बट आजकल, हाँ आजकल लोग ऐसा करते हैं कि यार वर्कआउट करने के बाद वो ले लिया, उसके बाद डाइट ले लो तो फैट तो बढ़ेगा नहीं, और जो हम डाइट ले रहे हैं उनको ऐसा लगता है कि हम जो डाइट ले रहे हैं वो सीधी सीधी मसल्स में लग रही है तो यहाँ से बनती चली जाएगी, बट ऐसा नहीं करना चाहिए।
जिम में इसका क्या यूज़ हो रहा है? लगेगी।
और फिर वो ये कि बात सारी ट्रेनर्स और कोच पे है कि इन चीज़ों की ओर ना बढ़ावा दें। स्वस्थ शरीर रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो दिक्कत तो होनी है। <laughs> फिर आगे होनी है।
हाँ भाई, बड़े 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 बॉडी बिल्डर्स हैं जो प्रॉपर गाइडेंस के अंदर करते थे, हैवी डोज वो लेते थे, खुल के बोल देते, वो पचास साल ना पकड़े भाई,
हाँ भाई
पचास साल ना पकड़े। रिच भी आना तो वो वर्ल्ड नोन आदमी था वो, वो खुल के बोलता था कि भाई हाँ मैं लेता हूँ।
देखो, यस यस यस,
और छियालीस साल के आसपास की उसकी उम्र थी और वर्ल्ड हाँ वर्ल्ड नोन बहुत बड़ा नाम था रिच पियाना।
शायद शायद उसको हार्ट अटैक हुआ था ना।
तो ऐसे ही लोग जा रहे हैं फिर, मतलब यही है बस एक गाइडेंस की कमी है कि जो हमारे आसपास वाले हैं वो ही इन चीज़ों को सिखाते हैं सर लोगों को, उससे ही फिर इंस्पायर होता, क्योंकि अगले की बॉडी बन गई तो मेरी भी ऐसी बनेगी।
हाँ। यस, यही है। हाँ, उनको ये लगता है। अब जैसे मुझे तो इस लाइन में चौदह साल हो गए, अब कोई आए और वो सोचे कि भाई एक साथ हम बना लें, तो वो तो सोचना गलत है ना।
अनूप भाई को आप कैसे जानते थे?
अनूप भैया मेरे पुराने साथी रहे हैं 2015 में, मतलब उन्होंने मुझे, जो मेरे कोच थे वो, और साथ में अनूप भाई दोनों, ये मुझे गेम खिलाने लेके जाते थे। मतलब इन्होंने बहुत मेहनत की है। सुबह हम जैसे निकले हैं छः बजे तो रात को दो दो बजे आए हैं, और इन्होंने पूरे दिन का मेरा डाइट का ख्याल रखा है। और पॉलिशिंग जो होती है, मतलब एक छोटे भाई बोले या फिर ना बच्चे की तरह रखना, तो वो अनूप भाई ने मेरे साथ।
तो उनका क्या बेनिफिट था इसमें, है ना?
नहीं, प्यार था बस आपसे प्यार। और देखो अनूप भाई भी जाट हो गए।
आ, तो वही ये चीज़ें होती हैं फिर,
<laughs> तो प्यार है ना अपना।
एक दूसरे इन चीज़ों में बेनिफिट्स नहीं देखे जाते।
हाँ, प्यार
अपना भाईचारा है, छोटा भाई मान रहे हैं तो भाई हम कर रहे हैं बस उसके लिए, कोई बेनिफिट नहीं अपना। भाई देखो काम तो छोड़ने ही पड़ते हैं कुछ ना कुछ, तो आदमी फ्री थोड़ी बैठा है।
छोड़, यस, नहीं कोई फ्री नहीं है आज के टाइम, सबके पास।
हम्म तो आपके पास आ रहा है पैसा जा रहा है है ना, पॉलिशिंग वगैरह जो भी ख्याल रख रहा है, तो देखो वो फेवर तो कर रहा है।
यस,
और वो आ, कहते हैं ना सेल्फिशनेस के अलग वाला क्या वर्ड होता है कि मेरे को कोई बेनिफिट नहीं है, जीरो है ना।
हाँ, हाँ,
<laughs> कौन सा वर्ड होता है कि जीरो मैं मतलब तुमसे कोई फायदा नहीं लेना, बस मैं कर रहा हूँ, नेकी कर और कुछ में डाल, दरिया में डाल, <laughs> वो वाला सीन है।
बस मैं कर रहा, दरिया में डाल।
तो भाई मैं दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ, आपको वन वर्ड में आंसर देने हैं।
ठीक है।
तो आपका favourite body builder India?
Rohit Rajput,
ठीक है। Favourite body builder abroad?
Jacko डिब्रियान,
Very nice. Favourite food?
Yellow dal.
Oh, favourite cheat meal?
Cheat meal वैसे मैं कुछ करता नहीं हूँ, बट मटर मशरूम और राइस,
अरे वाह, मेरे फेवरेट है भाई। <laughs> मटर मशरूम तो मेरे को बड़ी पसंद है।
ये मेरी चीट मील है।
अच्छा, कभी ऐसी परिस्थिति आई तो पिज्ज़ा या बर्गर?
बर्गर,
Lokesh Rajput. <laughs> बर्गर।
क्योंकि नहीं आपने बोला ना दो में से कोई आए तो, क्योंकि पिज़्ज़ा में थोड़ा थोड़ा लगता है टाइम, और बर्गर तो ये होता है ना ड्राइव थ्रू चल गए हैं आजकल, तो वो तुरंत लेके निकल लो भाई और दो बर्गर खा लो।
हम्म।
ऐसा
चलो भाई अब अपने सेगमेंट का एंड करते हैं। भाई से आगे भी मुलाकात होती रहेंगी, ठीक है। आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप नीचे कमेंट्स में डाल सकते हो, ठीक है। और इनकी फरीदाबाद में जिम है, ये ऑनलाइन भी आप ट्रेनिंग देते हो, ठीक है जी, Lokesh Rajput L R nutrition के नाम से इनका यहाँ पे स्टोर भी, सप्लीमेंट स्टोर भी है।
जी। सप्लीमेंट स्टोर भी।
तो कोई भी गाइडेंस अगर आपको लेनी हो तो Lokesh भाई की आईडी में नीचे मेंशन कर दूंगा, आप वहाँ पे जाके पूछ सकते हैं। एक यार देखो, एक एजुकेटिव बंदे में और एक गुरुजी टाइप जो होते हैं ट्रेनर्स, उनमें फ़र्क होता है। आपको एक क्वालिटी चीज़ करनी है तो आप इनके साथ आइए। क्वांटिटी पे अगर आपको जोर देना है कि मैं तो फूल जाऊं बस, तो भाई आप दुनिया बड़ी है।
और मेरी ओर से यूथ के लिए एक मैसेज होगा कि पढ़ाई पे ध्यान दें, बॉडी तो एक साल में कभी भी बन जाएगी।
Correct, okay, ठीक है जी, राम राम, नमस्ते।
Thank you so much.